नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ritik Bothara और आप देख रहे हैं हमारा अपना चैनल Garima Bothara। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सुप्रीम कोर्ट से यूजीसी के खिलाफ जो हमने याचिका दायर की थी उसमें दोस्तों डिसीजन को लेकर के बहुत बड़ी ऑफिशियल अपडेट हमारे सामने निकल कर आ रही है। पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, बताने वाला हूं कि दोस्तों सुप्रीम कोर्ट से है वो फाइनल ईयर की परीक्षाओं को लेकर ऑर्डर कब आने वाला है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे अपने चैनल Garima Bothara को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबा दीजिए जिससे सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आपके पास पहुंचे सही व सटीक न्यूज। ये दोस्तों आप देख सकते हैं अलख आलोक श्रीवास्तव जी ने अभी पाँच मिनट पहले जस्ट ट्वीट किया है, dear UGC final year friends, यानी दोस्तों यूजीसी की जो हमने केस किया था उसको लेकर उन्होंने फाइनल ईयर के विद्यार्थियों को दोस्तों कहा है today Supreme Court has not pronounced final order in our case, यानी उन्होंने कहा है कि आज सुप्रीम कोर्ट है वो अपना निर्णय नहीं लेने वाला है। दोस्तों मैं आपको बता दूं जो खबरें चल रही थी कि जो चौबीस तारीख है उस दिन दोस्तों है वो फाइनल रिजल्ट आने वाला है, वो मैं आपको बता दूं दोस्तों नहीं आएगा। ये हमने आपको कल ही बता दिया था और आज हम फिर दोस्तों आपसे कह रहे हैं कि आज है वो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है वो नहीं आने वाला है। आगे दोस्तों उन्होंने कहा है as concern bench is not sitting tomorrow, now the order is likely to come on Wednesday twenty six. यानी दोस्तों मैं आपको बता दूं कल भी है वो सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर नहीं आएगा क्योंकि जो जस्टिस अशोक भूषण जी की बेंच है वो कल सुप्रीम कोर्ट में है, वो नहीं बैठेगी, इस कारण से कल ऑर्डर नहीं आ सकता। यानी दोस्तों मैं आपको बता दूं जो ऑर्डर आने की सबसे ज़्यादा संभावित तिथि है वो आपके सामने आप देख सकते हैं छब्बीस अगस्त वेडनेसडे, यानी दोस्तों छब्बीस अगस्त को है वो आपका है वो फाइनल निर्णय सुप्रीम कोर्ट का आ सकता है। हालांकि इस पर अभी मोहर नहीं लगी है। We are trying to send over request to honourable court for early order. उन्होंने कहा है कि मैं ट्राई कर रहा हूं कि मैं सुप्रीम कोर्ट तक है वो अपनी यह बात पहुंचा सकूं कि वो जल्द से जल्द है वो अपना ऑर्डर दे इस केस को लेकर के। विल अपडेट अगेन, इस पर कोई भी दोस्तों आगे न्यूज होती है तो वो आपको अपडेट कर देंगे। ग्यारह बजकर के दस मिनट दोस्तों अभी अभी उन्होंने अलख आलोक श्रीवास्तव जी ने ट्वीट किया है और हम आपके लिए तुरंत दोस्तों न्यूज लेकर के आ गए हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फाइनल ईयर के विद्यार्थियों तक शेयर कीजिए ताकि उन्हें इस बात की जानकारी मिल सके कि जो उनका रिजल्ट है दोस्तों वो कब आने वाला है। धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो तो अधिक से अधिक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा ले। धन्यवाद।